श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दर्शकों, आज है अमावस्या, यानी कि Margshish mah ki amavasya है। ऐसे में आप ये छोटा सा उपाय करना बिल्कुल न भूलें। इस उपाय को करने से आपके घर से पितृदोष हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा और आपके पितृ प्रसन्न होंगे। माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और घर में धन धान्य की कमी नहीं आएगी। दर्शकों, इस उपाय को करने के लिए आपको पांच मिट्टी के दीपक लेने हैं और उन दीपकों में आपको सरसों का शुद्ध तेल भरना है। उसके बाद उन दीपकों में आपको लाल रंग के धागे की बाती डालनी है। ये बाती आप लंबी डालेंगे, यानी कि लंबी बाती का प्रयोग करेंगे। उसके बाद आपको थोड़ा सा काला तिल, यानी एक चुटकी काले तिल इन पांचों दीपकों में डालनी है। फिर उसके बाद आपको जाना है शाम के समय, लगभग रात्रि होने से पहले आपको जब सूर्य छिप रहा हो उस समय आप किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे, यदि कोई पुराने से पुराना पीपल वृक्ष पास में हो तो उसके पास जाएं, नहीं है तो आप किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे जाएं और उन पांचों दीपकों को जला दें।
आप।
और उसके बाद आप अपने मन में जो आपकी इच्छा हो वो कामना करें, अपने पितरों का नाम लें और भगवान शंकर का नाम लें, जो भी आपके इष्ट देव हों उनका नाम लें और उनसे प्रार्थना करें कि आपके घर में आपके पितृ प्रसन्न रहें और आपके घर से दरिद्रता हमेशा के लिए समाप्त हो जाए और माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आपके ऊपर बनी रहे। तो इसको निश्चित ही इस उपाय को करने से पितृदोष समाप्त हो जाता है। वैसे समय समय पे हमें ये छोटे-छोटे उपाय करते रहने चाहिए, क्योंकि जब हम कोई भी उपाय कर लेते हैं तो उसका फल हमें देखने को शीघ्र मिल जाता है। कभी-कभी बुरा समय भी आ जाता है जिसके चलते हमारे कार्य नहीं बन पाते हैं। तो इसलिए कभी भी उपाय करना बिल्कुल ना छोड़ें और भगवान का नाम स्मरण करना भी बिल्कुल ना छोड़ें। ये छोटे-छोटे उपाय समय-समय पे आप करते रहें, इनसे आपके घर में संतुलन बना रहेगा, यानी कि पैसे की तंगी नहीं आएगी, माँ लक्ष्मी रुष्ट नहीं होंगी, पितृ नाराज नहीं रहेंगे, कोई भी पितृ दोष हो या काल सर्प दोष हो, कोई भी आपको नहीं लगेगा, ना ही किसी भी ग्रह की ग्रह दशा आपके ऊपर खराब चलेगी। दर्शकों, उम्मीद है आज का ये उपाय आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे उपाय जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।